नमस्कार दोस्तों, मैं हूं धर्मवीर और आज हम जानेंगे yoga a way of life जो पुस्तक है उसका जो पांचवा चैप्टर है, पांचवा जो अध्याय है, उसमें योगाभ्यासी के लिए सामान्य दिशा निर्देश दिए गए हैं। जो योग साधक हैं, जो योग करते हैं, उन्हें किन नियमों का पालन करना चाहिए, यानी general guidelines for yoga practitioner. जो yoga प्रैक्टिशनर हैं उनको किन नियमों का पालन करना चाहिए, किन दिशा निर्देशों का पालन करना चाहिए, उसके बारे में आज हम इस वीडियो में जानेंगे। देखिए, योगार्थियों को या प्रैक्टिशनर्स को योग का प्रारंभ किसी अच्छे योग प्रशिक्षक की देखरेख में ही करना चाहिए। यानी अगर आप प्रारंभ में योगाभ्यास शुरू कर रहे हैं तो आपका जो गुरु है, आपका जो टीचर है, आपका जो योग शिक्षक है, वो अच्छा होना चाहिए, योग्य होना चाहिए, उसको अनुभव होना चाहिए। ये नहीं कि आप किसी भी आ, कम नॉलेज वाले टीचर्स के पास या जिनको बहुत अच्छा अभ्यास करवाने का अनुभव नहीं है उनके पास जाकर आप अभ्यास शुरू करते हैं तो वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा। यानी एक्सपर्ट्स, जो योग का बिल्कुल एक्सपर्ट है, उसी के पास जाकर आपको अभ्यास शुरू करना चाहिए। योगिक क्रियाओं का प्रारंभ शरद ऋतु और बसंत ऋतु में ही करना चाहिए, क्योंकि इन दोनों ऋतुओं में ही मौसम सम रहता है। यानी आपकी जो शरद ऋतु है वो लगभग आपका अक्टू अक्टूबर का जो मंथ होता है जिसमें सर्दी की शुरुआत होती है, उस समय योगाभ्यास करना प्रारंभ करना चाहिए। और इसी तरह से या फिर आप बसंत ऋतु जो होती है, यानी लगभग फरवरी का एंड और मार्च का जो प्रारंभ होता है, उस समय मौसम सम रहता है, यानी सर्दी उतर जाती है और मौसम है वो सम रहता है। तो इधर अक्टूबर का महीना लगभग और उधर फरवरी मार्च का महीना लगभग, उसमें हमें योगाभ्यास शुरू करना चाहिए, वो अच्छा रहता है। ऐसा हमारा हठ प्रति सॉरी घेरंड संहिता में बताया गया है, महर्षि घेरंड ने। योग करते समय सूती यानी कॉटन के जो कपड़े हैं, हल्के कपड़े हैं, आरामदायक कपड़े जिनमें आप कंफर्ट फील करें, ऐसे कपड़े आपको पहनने चाहिए, क्योंकि ज़्यादा टाइट फिटिंग के कपड़े या जीन्स आदि पहनकर आप योगाभ्यास ठीक से नहीं कर सकते हैं। योग की किसी भी क्रिया में जल्दबाजी और जोर ज़बरदस्ती नहीं करनी चाहिए। योग साधक को ध्यान रखना चाहिए कि टीचर ने जितना बताया है या योग शिक्षक ने जितना बताया है उसी हिसाब से अभ्यास करें। ज़्यादा जल्दबाजी, जोर ज़बरदस्ती ऐसा ना करें, अन्यथा कोई चोट आपको लग सकती है, कोई हानि आपको हो सकती है। खाली पेट या खाना खाने के पाँच घंटे बाद ही योगाभ्यास करना चाहिए। ये सामान्य सी बात है कि जब आपका पेट खाली हो या कम से कम बच्चे हैं तो कम से कम तीन घंटे या चार घंटे बाद आप खाना खाने के योगाभ्यास कर सकते हैं।
और जो कठिन आसन है, एडवांस आसन जिन्हें कहते हैं, कंपिटेटिव आसन जो होते हैं, जो बच्चे कठिन आसन की तैयारी करते हैं, डेमोन्स्ट्रेशन की तैयारी करते हैं, या किसी प्रतियोगिता में योग योग प्रति प्रतिस्पर्धा में अगर किसी को भाग लेना है और वो कठिन आसन करना चाहते हैं तो शाम का समय ज़्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि दिन भर आपका शरीर है वो थोड़ा एक्टिव रहता है, ब्लड फ्लो अच्छा रहता है और उस वजह से आप इजीली शाम को आसन कर सकते हैं। सुबह शरीर में थोड़ी सी अकड़न रहती है, थोड़ी जकड़न रहती है, तो सुबह थोड़ा आ, मुश्किल होता है कठिन आसनों को करना। तो कठिन आसन शाम को करने ही अच्छे रहते हैं। हालांकि सुबह भी कर सकते हैं, ऐसी कोई वो नहीं है, लेकिन शाम को शरीर ज़्यादा फ्लेक्सिबल महसूस होता है, क्योंकि हम दिन भर क्रियाशील रहते हैं। और जिस स्थान पर हवा बहुत तीव्र हो, यानी हवा के झोंके आ रहे हों तेज़ तेज़, और धूप तेज़ हो, ऊपर धूप हो सर के ऊपर, या फिर बहुत ज़्यादा ठंड हो, कपकपी चढ़ रही हो आपको, तो ऐसे स्थान पर योगाभ्यास नहीं करना चाहिए। यानी योगाभ्यास का जो स्थान है वो अनुकूल होना चाहिए कि बहुत ज़्यादा धूप ना हो, बहुत ही ज़्यादा गर्मी ना हो, और बहुत ही ज़्यादा ठंड भी ना हो, और बहुत तेज़ हवा चले, झोंके आए हवा के, ऐसी जगह पर भी हमें योगाभ्यास नहीं करना चाहिए। सूर्योदय से यानी सनराइज जब होता है उससे कम से कम एक डेढ़ घंटा पूर्व यानी ब्रह्म मुहूर्त में हमें उठ जाना चाहिए। ये अच्छा रहता है ब्रह्म मुहूर्त में उठना। सूर्य उदय से लगभग एक डेढ़ घंटा पहले हमें उठ जाना चाहिए। इससे हमें दूसरे ग्रह ग्रह जो होते हैं उनकी एनर्जी भी प्राप्त होती है और जो एनवायरनमेंट होता है वो पूरा शांत होता है, प्रकृति है वो बहुत ही सुखद महसूस करवाती है। तो उस समय प्राणवायु है उसका प्रवाह ज़्यादा होता है, तो उसका पूरा लाभ आपको मिलेगा, पोल्यूशन कम होता है। तो इसलिए जो प्राणायाम आदि क्रियाएं हैं, मेडिटेशन की जो क्रियाएं हैं, वो सुबह उठकर ही करना ज़्यादा उपयोगी रहता है। रात्रि को जब आप सोते हैं तो हल्का व सुपाच्य आहार लेना चाहिए, क्योंकि अब रात्रि को आजकल एक ट्रेंड चल पड़ा है कि लेट खाना खाते हैं और नौ, दस, ग्यारह, बारह, एक एक बजे तक खाना चलता रहता है। तो अगर आप ऐसा करेंगे, एक बजे तक अगर आप खाना खाएंगे, बारह बजे तक रात को खाना खाएंगे, और वो भी गरिष्ठ भोजन करते हैं, कोई पराठे खाता है, कोई पनीर की सब्जी खाता है, या इस तरह का कोई भी फास्ट फूड खाता है, तो वो फिर आपका पचेगा नहीं। फिर आप एक तो नींद पूरी नहीं होगी, आप सुबह समय पे नहीं उठ पाएंगे। दूसरा, आप अगर समय पे उठ भी जाते हैं तो आपका पेट साफ नहीं होगा, है ना, या आपका शरीर में भारीपन रहेगा, या पेट भारीपन रहेगा, या मस्तिष्क में भारीपन रहेगा, तो आप असहज असहज महसूस करेंगे। और जब आप असहज महसूस करेंगे यानी कंफर्ट फील नहीं करेंगे, तो आपको योगाभ्यास नहीं करना चाहिए या योगाभ्यास का आपको पूरा फ़ायदा नहीं मिलेगा। इसलिए शाम को हल्का भोजन करना चाहिए। कहा भी गया है ना, सुबह राजा की तरह, दोपहर में राजकुमार की तरह और शाम को भिखारी की तरह खाना चाहिए, यानी बहुत ही कम और हल्का खाना चाहिए, तो वो आपके लिए अच्छा रहता है, तभी आप ठीक से योगाभ्यास कर पाएंगे।
Junk food, fast food, oily food, गरिष्ठ भोजन जो ज़्यादा तला भुना हुआ है, वह बासी भोजन, इसका सेवन आपको नहीं करना चाहिए, खासकर जब आप योगाभ्यास करते हैं। क्योंकि अगर ऐसा आप करेंगे तो मैं बता चुका हूँ आपको कि आपके शरीर में, पेट में, मस्तिष्क में भारीपन रहेगा, आपको आलस्य रहेगा, आपको थकान रहेगी और वो पचने में भी भोजन समय लेगा, तो आपको योगाभ्यास का पूरा लाभ नहीं मिल पाएगा। इसलिए इस तरह का जो भोजन है वो शाम को ही नहीं बल्कि दिन में भी नहीं खाना चाहिए। आपको शुद्ध सात्विक भोजन खाना चाहिए। भोजन की चर्चा हम आ, अलग से एक हमारा चैप्टर है उसमें हम करेंगे, उसमें हमने बहुत अच्छे से बता रखा है। योगाभ्यास के तुरंत बाद जो प्रैक्टिशनर है, जो साधक है, जो अभ्यासी है, तुरंत बाद नहीं खाना चाहिए। जैसे मैंने अभी योगा आसन हो, प्राणायाम हो या कोई भी क्रियाएं हमने समाप्त की और क्रियाएं समाप्त करके और हम तुरंत खाने के लिए चले गए, ऐसा नहीं होना चाहिए। कम से कम आधे घंटे का आपका अंतर अवश्य होना चाहिए। और उसके बाद भी आपको आधे घंटे बाद शुद्ध सात्विक और पवित्र जो दिव्य भोजन है, ताज़ा भोजन है, उसी का ही सेवन करना चाहिए। योगाभ्यास शांत वातावरण में ही करना चाहिए, जहाँ वातावरण बहुत ही सुखद हो। जैसा आप देख रहे हैं मेरे पीछे पूरा सुखद वातावरण है, बहुत ही अच्छा वातावरण है, जहाँ शुद्ध हवा हो, पेड़ पौधे ज़्यादा हों, कोई कोलाहल ना हो, यानी कहीं शोर शराबा ना हो कि आपके पीछे खटपट की आवाज़ आ रही है, इधर आपके धूल धुआं मिट्टी उड़ रही है, ऐसी जगह पर आसन प्राणायाम कोई भी क्रिया का अभ्यास हमें नहीं करना चाहिए। ये बात आपको ध्यान रखनी चाहिए। और आराम से बैठकर पूरी एकाग्रता से योग का प्रारंभ करना चाहिए, यानी मंत्र के साथ, प्रार्थना आदि के साथ योग का प्रारंभ करना चाहिए। योगाभ्यास जो है वो मल मूत्र आदि विसर्जन के बाद ही करना चाहिए। ये नहीं कि कई बार बच्चे क्या करते हैं कि उन्हें टॉयलेट लग रहा है और वो योगाभ्यास करना शुरू कर देते हैं, या फिर उन्हें वो सुबह फ्रेश होने नहीं जाते, उससे सीधे योगा क्लास में आ जाते हैं, तो गलत है वो। पहले हमें पानी पीकर थोड़ा टहल कर एक दो बार ताड़ासन आदि करके ऐसे, और फिर हमें फ्रेश होना चाहिए। अगर आप नहीं होते हैं तो योग शिक्षक से सलाह लीजिए कि कैसे आपका पेट सुबह अच्छे से साफ हो, तो उसकी विधि भी हम बताएंगे एक अलग विषय में। योगाभ्यास के लिए आ, सभी के पास अपना व्यक्तिगत मैट, दरी, कंबल, चद्दर आदि होना चाहिए। यानी आपका अपना पर्सनल हो तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि आपको पसीना आएगा, आप मैट पर डेली अभ्यास करेंगे। और मैट को मैं तो कहता हूँ कि आपका अपना व्यक्तिगत मैट हो, दरी हो, चद्दर हो, या मैट है तो उसके ऊपर अपनी कोई छोटी चद्दर आप बिछा सकते हैं, कोई कंबल बिछा सकते हैं। और उसको फिर जैसे अगर पसीना ज़्यादा आता है तो उसको धूप में भी सुखा सकते हैं, या हल्का सा उसको पोछा वगैरह लगा भी सकते हैं, या वॉशेबल है तो उसको धो भी सकते हैं। तो ऐसा ठीक रहता है, <clears throat> यानी अपना व्यक्तिगत मैट ही यूज करें, उससे आपका एक अलग ऊर्जा का प्रवाह होता है, तो वो उससे दूसरों को कोई प्रभाव ना पड़े और दूसरे का आपके ऊपर कोई प्रभाव ना पड़े।
तनाव, अवसाद, थकान या कोई दर्द, हृदय रोग हो, रक्तचाप हो आदि शारीरिक मानसिक रोगों में योगाभ्यास शुरू करने से पूर्व योग विशेषज्ञ, योग चिकित्सक से परामर्श कर लेना चाहिए। यानी आपको कोई प्रॉब्लम है, चाहे फिजिकली हो, मेंटली हो या साइकोसोमेटिक या मनोकायिक या मनोदैहिक रोग है, किसी भी तरह का आपको कोई डिजीज़ है, कोई सिजेरियन आपको हुआ है, तो उससे पहले आपको योग विशेषज्ञ से या योग चिकित्सक से परामर्श कर लेना चाहिए। कई बार क्या होता है कि आपका हार्ट का ऑपरेशन हुआ है या कोई और सिजेरियन हुआ है या आपका उच्च रक्तचाप रहता है, आप उस समय सूर्यभेदी प्राणायाम करने लग गए या शीर्षासन करने लग गए या मयूरासन करने लग गए, तो वो उसका बैड इफेक्ट आपके शरीर पे पड़ेगा और आपको कोई नुकसान हो सकता है। तो इन सब तरह के नुकसान से बचने के लिए आपको योग विशेषज्ञ से या योग चिकित्सक से सलाह अवश्य ले लेनी चाहिए। प्रेगनेंसी और मेंसी मेंसीज के समय योगाभ्यास योग विशेषज्ञ के निर्देशानुसार ही करना चाहिए। यानी जो हमारी माताएं हैं, बहनें हैं, मेंसीज का जब समय होता है उस समय, और अगर वो प्रेग्नेंट है तो उस समय योगाभ्यास ना करें, बल्कि कर सकते हैं, कुछ क्रियाएं हैं, कुछ आसन हैं, वो हम किसी अलग वीडियो में बताएंगे कि कौन सी क्रियाएं कर सकते हैं, कौन से आसन कर सकते हैं। लेकिन फिर भी आप रेगुलर जो रूटीन में चीज़ें करते हैं वो ना करें। एक बार विशेषज्ञ से, एक्सपर्ट से सलाह अवश्य ले लें कि कौन सी क्रिया आपके लिए ठीक रहेगी मेंसीज के समय और प्रेगनेंसी के समय, कि कौन सा क्वार्टर में आ, कौन सा योगाभ्यास, प्राणायाम या बंद मुद्रा आदि की क्रिया हम कर सकते हैं और कौन सी हमें नहीं करनी चाहिए। <clears throat> जो पुरुष वर्ग है यानी मेल जो है वो लंगोट या स्पोर्टर आदि पहनकर योगाभ्यास करे तो ज़्यादा अच्छा रहता है। प्रत्येक जो प्रैक्टिशनर है, योगाभ्यासी है, उसको अपनी प्रकृति, क्षमता, आयु, लिंग, रोग की स्थिति आदि को ध्यान में रखते हुए योगाभ्यास करना चाहिए। मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि आपको अपनी क्षमता के अनुसार योगाभ्यास करना चाहिए। कोई रोग है या रोग की रोग का क्या स्टेज है उसके अकॉर्डिंग आपको योगाभ्यास करना चाहिए। तो उससे पहले आप एक बार योग शिक्षक से अलस अवश्य सलाह मशवरा कर लें। जो योगाभ्यासी है यानी जो प्रैक्टिशनर है, जो योग योग का जो साधक है, उन्हें सदा संयमित रहना चाहिए। यानी कोई जल्दबाजी उन्हें नहीं करनी है, उत्साहित रहना है, प्रसन्नचित रहना है। ऐसा करने से आपको योग का पूरा लाभ मिलेगा। ये नहीं है कि कोई अभ्यास कर रहे हैं आप दुखी मन से कर रहे हैं, शांत मन से कर रहे हैं, असंयमित मन से कर रहे हैं, तो उसमें फिर कोई आपको लाभ भी नहीं मिलेगा और मज़ा भी नहीं आएगा। तो योगाभ्यासी को कोई भी योगी क्रिया किसी दूसरे की देखा देखी करके नहीं करनी चाहिए, बल्कि अपने सामर्थ्य को देखते हुए योग शिक्षक के निर्देशानुसार ही अभ्यास करें। कई बार होता है कि एक बच्चा एडवांस आसन कर रहा है, कोई युवा व्यक्ति है या बुजुर्ग व्यक्ति है तो सोचे कि मैं भी कर करके देख लेता हूँ, मैं भी चक्रासन खड़े खड़े कर लूँगा, इसने जल नेति कर ली तो मैं भी कर लूँगा, इसने सूत्र नेति कर ली तो मैं भी कर लूँगा। ऐसा कदापि नहीं होना चाहिए। अपनी क्षमता जरूर देख लेनी चाहिए और अपने जो योग शिक्षक हैं उनके निर्देशानुसार, उनकी सलाह अनुसार ही आपको योगाभ्यास करना चाहिए। एक विशेष बात यह है कि योगाभ्यासी को हमेशा एम टी सी सी फॉर्मूले का पालन करना चाहिए, यानी आपको तभी अच्छे रिजल्ट प्राप्त होंगे। एम का मतलब होता है मेथड, यानी आपकी सही विधि होनी चाहिए योगाभ्यास करने की। टी टी का मतलब टाइमिंग होता है, यानी कितने समय तक किस योगी क्रिया को करना है, ये बात हमेशा ध्यान रखनी चाहिए। सी का मतलब कंसंट्रेशन होता है, यानी जो भी योगाभ्यास करे पूरी एकाग्रता से करे, ये नहीं कि एक आसन किया फिर इधर देखने लग गए, एक बार उठ के चले गए, कभी कुछ करने लग गए, नहीं, कंसंट्रेशन के साथ करें। और अगले सी का मतलब होता है कंटिन्यूटी, यानी योगाभ्यास है वो नियमित करें, ये नहीं कि आज कर लिया फिर दो दिन का गैप दे दिया, फिर तीन दिन का गैप दे दिया, फिर लगातार तीन दिन कर लिया, ऐसा नहीं होना चाहिए। यानी कंटिन्यू आपको करना है। और कंटिन्यू का मतलब ये भी नहीं है कि आप सुबह से शाम तक लगातार करते रहे, नहीं, आप आधा घंटा करते हैं तो डेली आप उसी समय आधा घंटा कीजिए। और सभी आसनों का अभ्यास एक ही एक समय ही नहीं करें, बल्कि योग शिक्षक के निर्देश अनुसार कुछ चुनिंदा आसनों का अभ्यास करें। ये नहीं कि भाई आप आज ही सारे आसन कर लें, पंद्रह बीस तीस चालीस पचास चार पाँच घंटे आसन ही करते रहे, नहीं, आसनों का चुनाव करें, योग शिक्षक जो हैं उनके निर्देशानुसार ही आसनों का अभ्यास करें। हाँ, प्रारंभ में आसनों का होल्डिंग टाइम कम रख सकते हैं। कुछ दिनों तक नियमित अभ्यास के बाद प्रत्येक आसन का होल्डिंग होल्डिंग टाइम बढ़ाते जाएं। स्वाभाविक है कि ये नहीं कि आप पहले दिन ही आपने चक्रासन किया है या कोई धनुरासन किया है या हलासन किया है, उसी में काफ़ी देर रुक गए, नहीं, धीरे धीरे टाइमिंग को बढ़ाना है। प्रत्येक आसन के बाद उसका पूरक जो आसन है, यानी जिसे काउंटर पोज कहते हैं, या शवासन है या मकरासन है, वो अवश्य कर ले। यानी कोई भी आसन आप समाप्त करते हैं तो उसके बाद या तो शवासन का अभ्यास करें, या पेट के बल है तो मकरासन का अभ्यास करें, या उसका पूरक आसन का अभ्यास करें। जैसे फॉरवर्ड बेंडिंग का आपने कोई आसन किया है तो उसके बाद पूरक आसन क्या होगा उसका, काउंटर पोज क्या होगा, बैक बेंडिंग, अर्थात आगे झुकने वाले आसन के बाद पीछे झुकने वाला आसन करें। इसी प्रकार पीछे झुकने वाले आसन के बाद आगे झुकने वाला आसन करें। दाएं झुके हैं तो बाएं झुकने वाला अभ्यास करें, तभी आपका बैलेंस ठीक से बन पाएगा। योगाभ्यास के समय जो आभूषण हैं, किसी भी तरह के आपने अंगूठी पहनी हुई है, गले में चैन है, माला है, या कोई भी आपके गहने हैं, कड़े कड़े वगैरह हैं, चूड़ियाँ हैं, अंगूठी है, टोपी पहन रखी है आपने, सॉक्स पहन रखी हैं, जूते हैं, बेल्ट है आदि, जो भी या टाइट फिटिंग के कपड़े, उन सबको साइड में उतार के रख देना चाहिए, तभी हमें योगाभ्यास करना चाहिए। यानी आप मैं बता चुका हूँ पहले, कॉटन के कपड़े हों, सूती कपड़े हों, हल्के कपड़े हों जिसमें आप कंफर्ट फील करें। आ, किसी भी तरह के टाइट फिटिंग के कपड़े आपके नहीं होने चाहिए। तो ये कुछ yoga जो प्रैक्टिशनर है उनके लिए हमने बताया कि क्या चीज़ें उन्हें फॉलो करनी चाहिए और तभी आपको योगाभ्यास का पूरा लाभ मिल पाएगा। आज के इस वीडियो में इतना ही। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।